पूलो दोस्तों आज हम लोग फ्रेंट साइट में कलर करने वाले जो एपक्स का डश्पूरूप का कलर है इसेन पेंट का यह दिवाल हमारी पहले की जो आप देख सकते हो और इसी काम पास्तर लगाने वाले इसके अंदर हमने आश लिटर पाने मिक्स किया हुआ है जो डश्पूटर की बालती थी उसके अंदर और यह प्राइमर को भी हमने पटला किया था जैसे अच्छी तरह से लग जावे जो पूरा आस्ता लगा दिया था हमने जो इसकी वीडियो हम नहीं बना पाए थे और कहीं जगा पर क्रेक थी तो वहां पर हमने प्योपी का टेचिंग किया हुआ है वह आप देख सकते हो यह 10 लीटर की बाल्टी है जो इस्षेंग प्रिंट का एपेक्स का डश्प्रूप का कलर है वह आप देख सकते हो जो हमने कॉंपीटर पर कलर बनाया था और इसका सेड़ नंबर है 8479 और यह अलका सा ग्रीन कलर है जो आप देख सकते हो यह कलर हम 20 लीटर की बाल टी में निकल रहे हैं जो पहले मंगा थी उसकी वीडियो मैंने बनाई हुई है यह 20 लीटर की बाल टी में पहले हमारा कलर बच गया था इसके लिए हमने ये कलर में 6 लीटर पानी जितना मिक्स किया हुआ है जो आप देख सकते हो जो फर्स कोट लगाने के लिए और ये फर्स कोट लगा रहे है हम ये जो क्रीम कलर लगा है वो हमने पहले पसंद किया था ये कलर का एक कोट हमने लगा दिया था इसकी वज़े से अपने कलर को थोड़ा गाडा रखा है कि जली अच्छी तरह से कलर बेट जावे अगर इस तरह की वीडियो आप देखना चाहते हो तो वो वीडियो हमने आखे भी बनाई हुई है जैसे जो टेरीज पे लगाया था कलर तो वो भी आप देख सकते हो के कैसा लग रहा है कलर प्लेइन डिवाल पे ये फस कोट भी लग चुका है जो आप देख सकते हो ये सिलिंग को हमने एस्टीरियर कलर लिया है जो वाइट हैrd ये हम सेकंड कोट लगा रहे है जो कलर को गाडा ही रखा है हमने और इसमें हमने पानी थोड़ा कमी मिक्स किया हूआ है जैसे अच्छी तरह से लगे कलर और ये सेकंड कोट लगाने के बाद ये हलका साथ डाक कलर है जो आप देख सकते हो और इसकी साइनिंग भी अच्छी है ये सेकंड कोट भी लग चुका है हमारा जो आप देख सकते हो कैसा लग रहा है और आद दूस्तों ये पट्टे का कलर हमने लाइट लिया है जो यही कलर में हमने वाइट थोड़ा मिक्स करके थोड़ा अलका लाइट कियागा वह आप देख सकते हो ये कलर की वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी और ये कलर अच्छा लगे एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसे हर नोटिविशन आपको सबसे पहले मिलती रहे हर वीडियो की ये सिलिंग को भी हमने वाइट लिया है और दीवाल पे भी वाइट लिया जो इस्टीरियल कलर है जो एस है और दोस्तो ये गेलरी में हमने पहले फर्स्ट कोट लगाया दा उसके भी वीडियो में ने बनाई हुई है अगर दोस्तो वह वीडियो नहीं देखी हो तो एक बार जरूर देखिए कि हमने फर्स्ट कोट कैसे लगाया दा और ये फाइनल होने के बाद कैसे लग रहा है कलर वो आप हमें कमेंड में कह सकते